Hello everyone, welcome to my video. So friends, कैसे हो आप सब? I hope you doing well. So friends, आपने थंबनेल और टाइटल देखकर अंदाजा लगा ही लिया होगा कि आज का टॉपिक हमारा किसके ऊपर होने वाला है। तो लेट्स सी। सो फ्रेंड्स, ये है Alps Goodness का ubtan powder. सो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता होगा कि ubtan powder हम बहुत टाइम से यूज़ करते हुए आ रहे हैं और अभी यूज़ करते हैं, काफ़ी लोग यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि ये आपकी स्किन को क्लियर करता है, ठीक है। जो आपके बॉडी पे या आपके फेस पर जो छोटे छोटे रोम्स और छोटे छोटे जो बाल कह सकते हैं, बहुत जो माइनर होते हैं, जो दिखते नहीं है, उसे भी ये क्लियर करता है, ठीक है। अब इस टाइम थोड़ा सा ये फैशन आउट हो चुका है। क्यों? क्योंकि आज के टाइम में body facial and body scrubbing and wax वगैरह होने लगी है, जिससे आपकी स्किन थोड़ी क्लियर, बहुत हद तक क्लियर हो जाती है। लेकिन पहले के टाइम में लोग ubtan ही यूज़ करते थे, क्योंकि उस टाइम इतना नहीं था कि लोग बॉडी फेशियल करा सकें, स्क्रबिंग करा सकें या ब्लीच करा सकें, ठीक है। तो उस टाइम इतना नहीं होता था, लोग ubtan ही यूज़ कर सकते करते थे। आज हम ubtan को इसलिए इसका रिव्यू कर रहे हैं क्योंकि ubtan ऐसी चीज़ है जिसे आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, कहीं भी लगा सकते हैं। और सपोज ज़रूरी नहीं कि आप, आपको शादी में ही यूज़ करना होता है, आप इससे हटकर भी अपने डेली लाइफ में भी यूज़ कर सकते हैं इसको। क्यों? क्योंकि आप वैक्स कराते हो, वैक्स में कभी कभी ऐसा होता है जब बाल आ रहे होते हैं या अनफॉर्चुनेटली आपका जो बाल होता है वो थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, जिससे ब्लैक ब्लैक हिट्स बन जाते हैं, मतलब छोटे छोटे रूम्स और आप देख सकते हैं बम्प्स टाइप के बन जाते हैं, वो ब्लैक हो जाते हैं, ठीक है। <clears throat> और फेस पर और फेस पर आपके डार्क स्पॉट, डार्क सर्कल्स हो जाते हैं। एंड आपने देखा होगा कि आपके छोटे छोटे रूम्स बाल टाइप के होते हैं <clears throat> जो ubtan से निकाले जा सकते हैं। तो इसलिए पहले के टाइम में ubtan बहुत ज़्यादा यूज़ होता था, जो आपके माइनर से माइनर जो बाल होते थे, हेयर होते थे आपके बॉडी पर, वो इजीली निकाल देता था, इसलिए लोग ubtan यूज़ करते थे। आज भी ऐसी बात नहीं है, आज के टाइम भी काफ़ी लोग ubtan यूज़ करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि ये हमारी बॉडी को बहुत क्लियर करता है, वाइटनिंग प्रोवाइड करता है, प्लस ग्लो भी प्रोवाइड करता है आपकी बॉडी। एंड आप फेस पे भी इसे यूज़ कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है कि आप बॉडी पे ही लगाना चाहते हैं इसको, आप फेस पर पे ही यूज़ कर सकते हैं। अब बात आती है Alps Goodness ही क्यों, Alps Goodness ही क्यों लगाएं। गाइज, ये जो प्रोडक्ट्स होते हैं Alps Goodness के, वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल होते हैं, ठीक है। अगर आप इसका, इसकी ब्रांड का कोई भी चीज़ यूज़ कर रहे हैं, मैं आ, मैंने अपने चैनल पर एक Alps Goodness की कोकोनट क्रीम रिव्यू करा था उसका, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो ज़रूर देखना। वो क्रीम इतनी अच्छी है गाइस, मैं उसे लगभग एक साल से यूज़ कर रही हूँ एंड ट्रस्ट मी वो मुझे ग्लो प्रोवाइड करती है। साथ ही जो मेरे डार्क स्पॉट्स थे वो बहुत ही काफ़ी हद तक कम हो चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगी, तो ज़रूर आप उसको चेकआउट करना और वो बहुत ही अच्छी है। प्लस ये हंड्रेड परसेंट, जैसे मैंने बताया, हंड्रेड परसेंट नेचुरल प्रोडक्ट होता है, इसमें कोई भी हार्मफुल नहीं होता, ठीक है। अगर आपको कोई चीज़ सूट नहीं कर रही है या आप पर नहीं अप्लाई हो पा रही है तो आपको ये नुकसान भी नहीं करेगी। ये इतना हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट है मेरा, क्योंकि मैं एक साल से यूज़ कर रही हूँ Alps Goodness को, ठीक है। मैंने इसके बहुत सी चीज़ें यूज़ की हैं जिसका अपना एक्सपीरियंस मैं अपनी वीडियो में आपके साथ शेयर करती हूँ और करूँगी आगे भी। तो स्टार्ट करते हैं, अब आगे इसके बारे में जान लेते हैं।
सो फ्रेंड्स, इसके आगे लिखा हुआ है contain age defying properties and second है हेल्प प्रिवेंट्स एक्ने। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक्ने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है एंड uh, जो आपके पोर्स होते हैं उन्हें टाइट बनाने का काम करता है और आपके स्किन को एक यूथफुल लुक प्रोवाइड करता है। 100% ऑर्गेनिक एंड नेचुरल है और credit for all skin type, all skin type वाले इसे यूज कर सकते हैं। uh, इनकी ये चीज़ अच्छी होती है कि अपने प्रोडक्ट के ऊपर ऑलरेडी सब चीज़ें मेंशन कर देते हैं। एंड uh, अब इसके वेट की बात करूँ तो ये है 50 ग्राम, जैसे कि आप देख सकते हैं, और यहाँ इसका यूज़ करने का तरीका भी दिया हुआ है। uh, इसका जो एक्सपायरिंग डेट है वो सितंबर 2020 से अगस्त 2023 तक, यानी कि आप इजीली इसे तीन साल यूज़ कर सकते हैं। इसका जो एम आर पी दे रखी है वो है 85, बट ये मेरे को अराउंड 72 या ऐसे थोड़ा कम में मिल गई थी, क्योंकि अगर आपको कुछ भी चीज़ परचेज करनी है तो आप पर्पल से परचेज कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ बहुत सारे कूपन अप्लाई हो जाते हैं। प्लस वहाँ हर दिन और कभी-कभी सेल चलती है, बहुत अच्छी सेल चलती है, जिसमें आपको अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल जाता है। अब इसे यूज़ करने का भी तरीका दे रखा है। आपको लेना है 20 ग्राम ubtan पाउडर और उसमें 100 एम एल वाटर मिक्स करना है एंड और आपको थोड़ा सा ऑयल भी मिक्स करना है। अगर आप कोकोनट ऑयल करेंगे मिक्स तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। और आप अपने जहाँ भी आपको अप्लाई करना है अपने फेस पर, अपने बॉडी पर से अप्लाई कर सकते हैं। एंड 15 से 20 मिनट बाद इसको वाटर से धो देना है, ठीक है। और आप खुद देख लेंगे इसका रिजल्ट। तो अभी हम कुछ देर पहले, सॉरी कुछ देर बाद हम इसका डेमो भी देखेंगे। अब की पॉइंट्स इसमें क्या क्या मिला हुआ है, इसमें gram flour, turmeric, wheat flour and corn flour and Kapoor and sandalwoods मिले हुए हैं। तो ओवरऑल उसकी पैकेजिंग कुछ इस तरह से आती है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये प्लास्टिक का नहीं है, आ, ये कागज़ का है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ से मैंने इसको ओपन किया हुआ है। देन मैं यहाँ से इसको ओपन करती हूँ। ये यहाँ से सील आउट होता है पूरा प्रोडक्ट। आप इसको निकालने के बाद इसको बंद कर सकते हैं ईजिली और ख़राब भी नहीं होगा प्रोडक्ट इससे आपका। एंड आपको एक अच्छा खासा अमाउंट मिल जाता है सेवेंटी टू रुपीज़ में, ठीक है। इससे पहले मैंने इसे यूज़ किया हुआ है, देन आपको रिकमेंड कर रही हूँ और आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसका डेमो भी देख लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको लेना है एक बाउल। आप कोई सा भी बाउल ले सकते हैं। अगर आपके पास ग्लास का है तो और भी अच्छा है, अगर आप स्टील का यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैं एक स्पून की हेल्प से थोड़ा सा पाउडर ले रही हूँ, इतना। अब मैं इसमें मिक्स करने वाली हूँ वाटर। आप अपने नीड के अनुसार, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसमें वाटर मिक्स कर सकते हैं और मैं अब मिक्स करने वाली हूँ। सो, मैंने अब इसमें वाटर मिक्स कर लिया है और मैंने एक पेस्ट सा बनाया है, ज़्यादा ना ज़्यादा थिक है और ना ही ज़्यादा पतला है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब इसमें मैं मिक्स करने वाली हूँ बहुत ही कम क्वांटिटी में ऑयल, और मैं ऑयल ले रही हूँ कोकोनट का। सो, मैंने आधा चम्मच सा ही कोकोनट ऑयल ले लिया है। अब मैं मिक्स कर रही हूँ उसमें और आपको एकदम मिक्स करना है इसको।
अच्छे से मिक्स करना है और वाटर भी आपको बहुत ही कम डालना है, ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए, क्योंकि इसमें हम ऑयल भी मिक्स करेंगे। अगर आपने ज़्यादा पतला कर दिया तो बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा ऑयल के साथ में। और आप देख सकते हैं मेरा ना ज़्यादा पतला बना है और ना ज़्यादा मोटा, आप देख सकते हैं। और इसकी खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है। तो अब मैं अप्लाई करने वाली हूँ अपने एक हैंड पर और दूसरे हैंड पर मैं अप्लाई नहीं करूँगी बिकॉज डिफरेंस भी दिखाना है ना आपको। सो, मैं ले रही हूँ कुछ इस तरह का ब्रश, ठीक है। ये ब्रश आपको मार्केट में मिल जाएगा और कोई भी कॉस्मेटिक शॉप होगी उस पर भी मिल जाएगा। तो and I am apply it. Brush की हेल्प से बहुत ज़्यादा अच्छा लग जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं, और बहुत ज़्यादा जल्दी लगता है। सो, आप देख सकते हैं मैंने अपने एक हैंड पर अप्लाई कर लिया है और थोड़ी सी थिक लेयर में अप्लाई किया है, ठीक है। अब इसे हम 20 से 15 मिनट तक ड्राई होने के लिए रखेंगे। अगर आपको इस तरह का, अगर आपने कभी चीज़ यूज़ नहीं की है तो प्लीज़ आप थोड़ा अपना कान के पीछे या अपने हैंड पर लगाकर थोड़ा सा देख लेना, इतने ज़्यादा हो रही है तो प्लीज़ इस प्रोडक्ट को यूज़ मत करना, ठीक है। और जैसे कि मैंने थिक लेयर में लगा लिया है, अब मैं इसको ड्राई करने के लिए छोड़ देती हूँ। ओके, आप देख सकते हैं अब ये मेरा काफ़ी हद तक ड्राई हो चुका है। अब मैं इसको रब करने वाली हूँ और आपको इस तरह से रब करना है अपने हैंड को, और ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ड्राई नहीं होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए, जिससे आपका ये अच्छी तरह से रब हो सके। आप देख सकते हैं मैं रब कर रही हूँ और ना मेरा ज़्यादा गीला है और ना ही ज़्यादा मेरा सूखा है और बहुत अच्छा से ही रब हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से रब है मेरा हैंड और आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैंने ये क्लियर कर लिया है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सी शाइन आ रही है और मैंने एक नॉर्मल वाटर से भी धो लिया है और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है मेरा हैंड। और अब मैं आपको दूसरा हैंड दिखाती हूँ और आप देख सकते हैं कितना डिफरेंस है दोनों हाथों में। आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, इसमें थोड़ा सा पानी लगा हुआ है, इस वजह से थोड़ा सा शाइन हो रहा है, बट आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है मेरे दोनों हाथों में, ठीक है। आप देख सकते हो एक बार के यूज से इतना अच्छा रिजल्ट है और अगर आप इसे यूज करना शुरू कर दोगे तो आप सोच सकते हो कितना अच्छा ये रिजल्ट आपको देगा। सो फ्रेंड्स, मैंने इसका आपको फुल डेमो करके दिखाया, प्लस इसके बारे में डिटेल्स भी बताई। अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हैं तो एक दिन स्किप करके भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि किसी किसी की स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है जिससे उसकी स्किन छिल सकती है, ख़राब हो सकती है और डैमेज भी हो सकती है, ठीक है? इसलिए आप एक दिन छोड़कर अपना ये फेस पैक यानी कि ubtan लगा सकते हैं, बॉडी पे भी लगा सकते हैं और फेस पे भी लगा सकते हैं। परचेज लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर बताना आज की वीडियो आपको कैसी लगी। अगर बीच में वॉल्यूम कम होता रहा हो तो प्लीज़ प्लीज़ उसे नेगलेक्ट करना और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को like and share and subscribe जरूर करना। Thank you guys.